स्वागत है आपका PUBLIC LIVE टीवी चैनल में। मैं, मैं, मैं इस समय मौजूद हूँ गोरखपुर के एक ऐसे जगह पर, हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनका नाम है रोशन भाई, जो पतंग और माझे का व्यवसाय करीब 20 वर्षों से करते चले आ रहे हैं, जो कहीं ना कहीं एक दूसरे कगार की स्थिति पर जाने के कगार में है और कई जगहों पर गवर्नमेंट ने कुछ पाबंदियां भी लगाई है। और ये मुख्यमंत्री जी का शहर है गोरखपुर, यहाँ पर भी पाबंदियाँ हैं, लेकिन पाबंदियों के बावजूद भी कई बार पेपर में निकलने के बाद और आला अधिकारियों की संज्ञानता में आने के बाद भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। कुछ ऐसी बातें हैं जिस पे हम चर्चा करेंगे। पहले तो हम रोशन भाई से जानना चाहेंगे कि पतंग का व्यवसाय कब से शुरू किए, इसके फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं और मांझों की क्या कहानी है जो गोरखपुर में इस समय चल रही है। सर धन्यवाद, आपने समय दिया।
जी नमस्कार।
रोशन भाई, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आप जो व्यवसाय 20 साल से कर रहे हैं, तो सर आप ये पतंग और माझा खुद बनवाते हैं या कहीं से परचेज करके आप सप्लाई करते हैं?
जी, पतंग माझा तो हम लोग मंगवाते हैं बरेली से, मुरादाबाद से, और ख़ुद पतंग बनाते भी हैं, थोड़ा बहुत उसका काम जानते हैं तो कर भी लेते हैं, इसी से अपना रोज़ी रोटी चलता है सर।
ये तो लघु उद्योग में आता है, तो कुछ अनुदान वगैरह भी सरकार से मिलता है कि नहीं इसमें?
नहीं सर, अभी तो कुछ इसके विषय में हमको इसे पूरी तौर पे जानकारी नहीं है, न तो हमने अप्लाई किया, इसे प्रयास नहीं किए कि वैसे अगर सरकार की तरफ से है तो ज़रूर आगे प्रयास करेंगे, कहें से कि स्थिति ख़राब होती जा रही है।
मतलब कभी आपने प्रयास नहीं किया? कहीं ना कहीं लघु लघु उद्योग बड़ा प्रभावित हो रहा है इस कंपटीशन के ज़माने में। हम आपसे ये जानना चाहेंगे, पहले जब आपने शुरुआत करी थी 20 साल पहले की अगर हम बात करें और इस समय की अगर हम बात करें तो क्या अंतर है इस समय?
बहुत अंतर है सर। पहले हम लोग आराम से इतना कमाते रहे कि अपना बाल बच्चे आराम से जी खा लेते रहे, लेकिन आज के इस दौर में हम लोगों का धंधा एकदम चौपट हो गया है, कारोबार एकदम बंद के कगार पे है और इससे अब उतना उत्पत्ति नहीं हो पाती है कि जिससे परिवार चल सके।
यानी एक जो साधन पहले हुआ करता था जीविकोपार्जन का, परिवार का, वो कहीं ना कहीं खात्मे के कगार पे है।
हाँ, खात्मे के कगार पे है यह, इससे पूरा नहीं हो पा रहा है, असमंजस में स्थिति है एकदम।
रोशन जी, अक्सर हमने देखा है कि जो माझा होता है पतंग का, बड़ा शार्प होता है, तेज़ होता है, उंगली में लग जाता है, कट जाता है और सरकार ने इस पर बैन लगा दिया है। तो अपने गोरखपुर की स्थिति क्या है? हमने कई शहरों में देखा है कि वहाँ पे बैन है, वहाँ पे इसको नहीं बेचा जा सकता है और बहुत ज़्यादा चाइनीज माल लोग लेके आते हैं और बेचते
क्रमबद्ध निवेदन करना चाहता हूँ कि इस धंधे को बंद करवावें, चाइनीज़ माझे को बंद करवावें और बंद करवावें ताकि ये जनमानस में एक अच्छा संदेश जाएगा हमारे गोरखपुर के लिए। और मुख्यमंत्री जी बहुत ही अच्छे हैं यहाँ के और बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे हैं, लेकिन इस पर भी उनकी निगाहें करम हो कि यह कारोबार को बंद करें जो चाइनीज़ माझे वाला है।
हमारी बातें हो रही थी चाइनीज माझे पर, कई बार पेपर में भी निकला, कई लोग जान जाते जाते बची। आज उसी मुद्दे पर हमारी बात हो रही थी रोशन जी से, जो माननीय मुख्यमंत्री जी का शहर है, गृह जनपद है, उनका लोकसभा विधानसभा क्षेत्र भी है। कई जगहों पे बनारस में, मेरठ में हमने कई जगह पता किया, वहाँ पे गवर्नमेंट इतनी टाइट है कि वहाँ पे कोई चाइनीज माझा बेच नहीं सकता है और यहाँ पे खुलेआम बेचा जा रहा है। तो कहीं ना कहीं भूमिका प्रशासन की भी होगी, क्योंकि अगर प्रशासन न चाहे तो एक पत्ता भी नहीं हिलता है। और वो भी गोरखपुर जैसे शहर में, जो मुख्यमंत्री का शहर है, जहाँ चप्पे चप्पे पर पूरा प्रशासन लगा है, पहरा लगा है, उसके बावजूद अगर खुलेआम बिक रहा है तो माननीय मुख्यमंत्री जी, मेरा सीधा सवाल आपसे है कि इस पर संज्ञानता आपको लेनी होगी। कई ऐसी घटनाएं हो गई जो कहीं ना कहीं लोग मरते मरते बचे। ये प्लास्टिक कोटेड होता है, लोहे से कोटेड होता है, इतना खतरनाक होता है कि दस साल बाद अगर किसी के पैर में लग जाए तो पैर कट जाए, गला कट जाए। अब तय प्रशासन को करना है। अभी हमारी बात तो रोशन भाई से हो रही थी जो पतंग के व्यवसायी हैं, लेकिन अब इस कगार पे पहुंच गए हैं कि व्यवसाय बंद करने की नौबत आ गई है, क्योंकि लालच में लोग वो कार्य कर रहे हैं जो ये नहीं करना चाहते हैं। इनका ज़मीर नहीं गंवारा करता है, लेकिन उन लोगों को भी समझना पड़ेगा और प्रशासन को भी समझना पड़ेगा। और बाकी समझाने के लिए मैं तो हूँ ही। आप बने रहिए PUBLIC LIVE टीवी के साथ। जल्द मुलाकात हो, तब तक के लिए नमस्कार।
सर, चाइनीज़ माझा तो एक तरह से पूरी तौर से हम लोगों के कारोबार को ठप कर दिया है और यह जानलेवा भी है, लेकिन लोग बाग बेचने के लिए आतुर हैं। थोड़ा इसमें नफ़ा ज़्यादा उनको मिलता है, इसलिए उनको परवाह नहीं है और उनकी वजह से हम लोग का भी काम पूरी तौर पे समाप्त हो गया है। काहे से हमारी जो स्थिति है सर कि हम चाइनीज़ माझा को नहीं बेच सकते हैं ना, तो ऐसा काम करेंगे कि भविष्य में किसी का जान जाए और यह जानलेवा है चाइनीज़ माझा। और बहुत से ऐसे दुकानदार लोग हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन वह बेचते ही हैं।
जी।
अब आगे सरकार की निगाह हो कि उसको उन लोगों को हिदायत दे और बंद कर दें वह लोग, और जो पुराने शैले का माझा था और काटन का, उस पर आवें और उसको बेचें अच्छे तरीके से। उसमें भी ज़िंदगी जीविकोपार्जन चलता है, लेकिन उसको करें और चाइनीज़ माझे का बहिष्कार करें, यह हमारी अपील है हर दुकानदारों को गोरखपुर के।
क्या अंतर है रोशन जी, अगर हम बात करें माझे का तो माझे, चाइनीज माझे में और यहाँ के माझे में अंतर क्या है?
सर, अंतर यही है कि इसमें जो है चाइनीज़ माझा थोड़ा सस्ता मिलता है और उसमें फ़ायदा ज़्यादा होता है दुकानदार का, और ये जो काटन वाला माझा है और शादी है, इसमें कम फ़ायदा होता है। लेकिन यह है कि इतना तो होता ही है कि परिवार चल सके, लेकिन ज़्यादा फ़ायदे के लिए लोग परवाह कम कर दिए कि किसी का जान भले चले जाए, लेकिन बेचना नहीं बंद कर रहे हैं। बेचना बंद करें तो अच्छी बात होगी और काटन पे आवें तो और अच्छी बात होगी और इससे सभी लोगों का भला होगा, हर लोग शौक़ भी करेंगे अच्छे तरीके से।
यानी ये माझा जो है कहीं अगर रख दिया जाए तो हमारे ख्याल से गड़ता सड़ता भी नहीं होगा और काटन वाला तो ख़त्म हो जाता होगा।
नहीं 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 सर, ये काटन वाला माझा तो सड़ के ख़त्म भी हो जाता है। ये माझा तो सदियों लग जाएगी। ये प्लास्टिक कोटेड रहती है, इस पर लोहे का कोट रहता है। इस पर न जाने कितने पक्षी बेचारे जान से हाथ धो बैठे, कितने लोगों की जान चली गई, कितने लोग फंसे इसमें। गोरखपुर में ही कई घटनाएँ घट चुकी है। अधिकारियों ने बहुत सा ऐसा आदेश भी किया, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं है, न तो कोई फ़र्क पड़ता है इससे। अब कब जागेगी हमारी गोरखपुर की प्रशासन और अपनी कार्रवाई करेगी कि थोड़ा बहुत इस पर रोक लगे कि ताकि जनमानस में अच्छी भावना का संचार हो।
यानी मुख्यमंत्री जी का ये शहर है और मुख्यमंत्री जी जो बाहर इतने सराहनीय कार्य कर रहे हैं, हमें लगता है कि गोरखपुर में खुलेआम ये मांझा बिक रहा है और कहीं ना कहीं सबके जान माल का खतरा भी है। तो इस पे आप माननीय मुख्यमंत्री जी से क्या कहना चाहते हैं?
मैं।
स्वागत है आपका PUBLIC LIVE टीवी चैनल में। मैं, मैं, मैं इस समय मौजूद हूँ।